Hello everyone, this is the second video of the chapter Reproductive Health ये second video है Reproductive Health chapter का और इसमें इसके पहले वाली वीडियो में हम लोग ने जनरल इंट्रोड़क्शन की बात की थी और और पॉपलेशन से क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, उसके क्या कॉजस होते हैं और गौर्णमेंट किस तरह की से उसके लिए प्लांस बनाती है, कैसे उनको लोगों तक पहुंचाती है इसके बारे में हम लोग ने बात की थी अब हम लोग बात करेंगे कुछ एक टेक्नीक के बारे में हैं तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अम्योसेंटेसिस प्रॉसस है अम्योसेंटेसिस एक टेक्नीक एक मैथड है आपको पता कि जो फीटस होता है उसकी जो उपरी मेंब्रेन होती है ताट इस दा अम्योन और जो फीटस जिस फ्लुड में डूबा रहता है जिसमें डवलप होता है उसे बोलते हैं एम्योटेक फ्लूड तो होता किया है इस टेक्नीक में इस टेक्नीक देको इस के लिए हम क्या करते थे या आपको जिससे फीडर में दिख रहा है कि यह इंजेक्शन होता है सिरिंज इस सिरिंज को मदर के वांब में ऐसे सिरिंज से लेकर के इस से यहां पर एम्नियोटिक फ्लुड जो होता है उसको बाहर निकाल लेते हैं जो इसकी स्कीन है है फेसिया है यूट्राइन वॉल है एम्नियोटिक कैविटी में जो इसको बाहर ले ले लेते हैं और उस फ्लुड में बहुत सारी फीटल की सेल्स होती है फीटल सेल्स होती है फिर उनका केरियो टाइप लेकर मतलब उनका क्रूमोजोम स्टर देखते हैं उसके स्टडी करते ह कि उसमें कोई chromosomal disorder है या नहीं है इनकेस अगर development में कोई problem issue हो रहा है तो बट इसमें क्या करते हैं actually first of all पहले हम यह देख लेते हैं देखो amniocytis synthesis में some of the amniotic fluid कुछ amniotic fluid जो developing fetus का है उसको लिया जाता है और analyze कियाता है fetus को and dissolved substances जो भी जिस fluid में वो baby grow कर रहा है baby sorry fetus जो grow कर रहा है जो जो grow कर रहा है उस fluid का क्या composition है उसमें chemical composition कैसा है उसका osmotic consent जैसा भी उसका जो constituents हैं उसकी हम study करते हैं this procedure used to test the presence of certain genetic disorders generally इस technique को हम किस genetic disorders के presence के लिए study करते थे जैसे down syndrome है या hemophilia है या sickle selenemia है determine the survivability of the fetus जिससे हम fetus के survivability को देख सकते हैं कि fetus आगे survive करेगा after birth उसको कोई issue तो नहीं होने वाले है but this technique is also misused इस technique का misuse भी किया जाता था fetal के sex determination के लिए मतलब amniocentasis से जब fetal cells निकाली जाती है और उनका kerotype study किया जाता है उस time पे उनके chromosomal pattern से या chromosome से पता चल जाता है कि वो जो fetus है वो male है या female तो इसके basis पे जो होता था कि जो female feticides थी मलब बहुत से ऐसे couple होते थे या बहुत से male होते थे dominating male जिनको female child नहीं चाहिए होता था तो उनके साथ होते थे कि वो abortion करा देते थे तो इसलिए इस टेक्निक का बहुत जादा मिसूज हो रहता है लोग इस टेक्निक का यूज करके अपने फे जो बीबी है उसका सेक्स पता कर लेते थे और female feticide के cases बढ़ रहते हैं चीक है बट इससे हुआ क्या कि गौर्मेंट ने इसको रोकने के लिए कि stretchary ban एक बैन लगा दिया हमने sentences पे for sex determination to legally check and increasing cases of female feticides जिससे जो female feticides के जो cases हैं बढ़ते वी cases हैं उनको रोका जा सके तो इसलिए कभी भी आप अगर ultrasound कराने जाते हो pathology में या किसी कोई भी diagnostic techniques का use करते हो जो भी कुछ भी ज्यादा detail है तो उसके लिए वह आपका अधार card और आपकी identification जो पेपर है वो जरूर देखते हैं कोई pregnancy test होगा या ultrasound test होगा तो उसमें भी बाहर देखो वहां पे जहां पे यह ultrasound room होगा उसके बाहर यह लिखा रहेगा कि sex determination is legally prohibited जो sex का पता करना जो है वो legally prohibited है ठीक है तो यह आपको clear हो गया यह आपको clear हो गया दन हम बात करते हैं population explosion और birth control methods में ठीक है तो population explosion क्या है what is population explosion या बहुत अर्लियर कासस से भी 6 7th year से इसके उपर आप पढ़ते आयोगे articles पढ़ते आयोगे अपने books में भी देखा होगा और rapid increase in population in a short time अगर बहुत कम समय में बहुत जादा तेज अगर population growth करती है तो उसे बोलते है है population explosion या जनसंख्या विसफोर्ट जो हिंदी में कहते हैं इस लिए इसके लिए जो गवर्मेंट है जैसे 1947 के बाद मताब जब आजादी के बाद जो इंडियन population है वो धीरे धीरे बहुत देजी से increase की और आज हम लोग 135 करोन से उपर है अभी 2021 में दुवारा से इसका population की जो एक अलार्मिंग है वो बहुत ही नुकसान दायक है तो फर्स्ट अफल देफिनेशन देख लेते है पॉपलिशन इसका पॉपलिशन एक्सप्लोजन ये तो पॉपलिशन ए अब फॉर इंप्रूवड कॉड़ी ऑफ फुपल लोगों की जो लाइफ है उसकी कॉड़ी इंपो लोगों को घा बेटर हैल्थ फैसलिटी जमिली है बेटर लीविंक कंडिशन समिली है इसका एक एक इक्सप्लोजीव इंपक्ट पड़ाया explosion of population क्योंकि पहरे क्यों होता था कि जब भी कोई disease फैलती थी तो disease कारण रहता था बहुत सारी population को कम करने का बहुत से लोग उसमें उनकी death हो जाती थी या medical better medical facilities ना मिल पाने कारण बहुत हो जाती थी even जो pregnant ladies होती थी pregnant mothers हैं उनके baby हैं उसमें बहुत मतलब infant का mortality rate बहुत जादा था adult का mortality rate बहुत जादा था but better medical facilities की वजह से increased health facilities की वजह से क्या हुआ है कि इन सब जिजों पर काफी रोक लगी है तो इसकी वजह से population जो है वो बहुत तेजी से ग्रू भी की है the world population which is about जो overall world की population है वो 2 billion है कब 1900 में ठीक है 1900 में है और वो रॉकेड़ेड मलब 1900 में थी रॉकेड़ेड तूबाउड जो 2000 तक मलब 1900 में विदिन ए सेंचरी एक सेंचरी में वो 6 billion तक पहुँच गई और 7.2 billion मलब 7.2 billion पहुँच चुकी है 2011 तक A similar trend was observed in India और यह जो जिस तरह का alarming phase of growth दिख रहा है इस तरह का एक similar trend इंडिया में भी सें है क्योंकि इंडिया की population भी इसी rate पे बढ़ी है अबर पॉपुलेशन मिला हमारी पॉपुलेशन जो है विच वाओ 350 million at the time of जब हमारी इंडिपेंडेस दी 1947 के time पे 350 million थी रिच्ट क्लोस तू द बिलियन मार्स बाई 2000 और सन 2000 तक 2000 तक हम लोग एक अरब हो चुके थे and crossed 1.2 बिलियन in May 2011 और May 2011 तक हम लोग 1.2 बिलियन हो गए ठीक है और अब आगे May 2021 में हम लोग को इसका नया डेटा मिलेगा जिसमें देखते हैं हम लोग की क्या population growth होती है तो rapid decline अब क्या reasons थे इसके rapid decline in death rate जैसे हम लोग ने बात की कि जो death rate था उसमें बहुत death rate में कमी आई MMR maternal mortality rate मतलब जो pregnant mother है उनका mortality rate कम हुआ IMR infant का mortality rate कम हुआ along with increase in population of reproductive age और लोगों की जो reproductive age मतलब जो adult है उनका mortality rate कम हुआ तो जो people reproductive age में थे फिर उस से उन में population जो थी वो बहुत जादा बढ़ने लगी ये कुछ main reasons थे population explosion के ठीक है तो ये clear हो गया now according to 2001 census report अगर हम 2011 की census report को देखे है तो उसके according जो population growth rate था वो 2% से कम था 2% का मतलब है 20 new individuals per 1000 individuals per year at a rate इस rate में ये rate था जिसमें हमारी जो population थी वो बहुत तेजी से rapidly increase कर रही थी such an alarming growth rate ये बहुत जादा alarming growth rate है which could lead to absolute scarcity of the event of basic alarm अगर ये ही growth rate चलता रहा तो बहुत जल्दी बहुत ही जादा कमी हो जाएगी हमारी basic requirements की even basic requirements जो हमारी रोटी, कपडा, मगान जिसे हम बोलते है food, shelter and clothing इनकी भी बहुत जादा कमी हो जाने वाली है अगर इस alarming growth rate को कम नहीं किया गया तो, in spite of significant progress made in those areas चाहें country कितनी भी develop हो जाए अगर इसकी population को control नहीं किया गया तो बढ़ती भी population बड़ी सबड़ी developed country को भी वो क्या करा, खतम कर सकती है therefore, the government has was forced, इसलिए government को जबरदस्ती, बलपूरवक to take up a serious measures बहुत ही गंबिर कदम उठाने होंगे to check this population growth rate इस population growth rate को रोकने के लिए, ये बहुत जरूरी है steps to overcome population explosion और जिस तरह का alarming growth में population बढ़ रही है उसको रोकने के लिए कुछ steps हैं जैसे, first of all, to motivate for using various contraceptive methods लोगों को motivate करना use करने के लिए, बहुत सारे contraceptive method जिससे वो अपनी family planning कर सके और बहुत ही ज़्यादा महलब बच्चों को ना जन दे ठीक है, now second educating people, लोगों को शिक्षित किया जाए about the demerits of large family, जिससे उनको बड़े परिवार से होने वाले जो disadvantage है, जो नुकसान है उनको बताया जाए, कि जिससे वो बहुत ज़्यादा बड़े परिवार में, फिर वो अपने बच्चों का पालन portion सही से नहीं कर पाते हैं जिससे क्या होता है, कि वो एक तरीके से गरीबी रेखा के ऊपर नहीं पाते हैं, हमेशे गरीबी रेखा में ही रहते हैं Increased the marriageable age और जो लोगों की marriageable age है उसको बढ़ाजाए फिमेल की क्योंकि अगर अरली, जल्दी marriage होगी अगर पहले फोर्टीन यर्स और फिफ्टीन यर्स में शादी हो जाती थी, तो उनकी reproductive age बहुत लंबी होती थी, जिसमें से उनके जो office springs होते थे उनके जो नए उनके संताने थे उनके जादा होने की चांसे से जिसको बढ़ा करके 21 और 2018 किया गया है, तो इसको बढ़ाया जाता है, जिसके वज़े से जो population है उस पर थोड़ा सा क्योंकि adolescent phase में marriage हो जाने पर जो होता है, लोग properly educate नहीं होते हैं, लोगों को पता नहीं होता है, और इस तरीके से उनको लोगों को बताया जाता है, उनको पढ़ाया जाए, लोगों को शिक्षित किया जाए, जिससे large family से होने वाली team merits को जान सके हैं now providing incentives लोगों को to parents having, जिन बच्चों के, जिन parents के एक दो बच्चे हो उनको incentives दिया जाए, उनको इस अच्छे कदम के लिए उनको motivate किया जाए उनको help की जाए जिससे लोगों को भी इससे शिक्षा मिले, लोगों को भी एक छोटी family से होने वाले जो profits हैं, उनके लिए वो इस population को रोकने में बहुत help करें now contraceptive methods जो contraceptive methods होते हैं जो pregnancy को रोकने अले methods हैं, are used to prevent the unwanted pregnancy, उनको use कहा जाता है, जिससे वो unwanted pregnancy, मतलब जब हम pregnancy नहीं चाहते हैं, तब होने वाली pregnancy को हम रोक सके, and modifying the menstrual cycle, और menstrual cycle को भी modify कर सके modify मतलब, उसको इस तरह से naturally change कर सके, जिससे जो female है, उसको कोई harm ना हो, now पहले, an ideal contraceptive एक ideal contraceptive की क्या qualities होनी चाहिए उसके बारे में बात करते हैं, first जो भी ideal method है, ideal contraceptive method है वो तो पहला user friendly होना चाहिए लोगों को problem नहीं होनी होना चाहिए, reversible होना चाहिए, reversible होना चाहिए, reversible का मतलब यह नहीं किया, अगर हमने method यूज किया, तो अब future में कभी भी हम लोग pregnancy नहीं कर सकते, तो मतलब ऐसा नहीं है कभी भी चाहते हैं, तो आप जो जब अगर आप बच्चे चाहें, तो आप produce भी कर सकते हैं, तो reversibility होनी चाहिए, no or least side effect, और उसके side effect नहीं होने चाहिए, no way to interfere with sexual desire or sexual act, मतलब वो उसका किसी तरह के से कोई negative effect हमारे sexual act में जो हमारे sexual meeting है, जो हमारी sexual desire जो इचाहिए उसको negatively effect नहीं करना चाहिए, ठीक है? तो ये सब चीज़े होनी चाहिए, ideal contraceptive में, contraceptive methods could be divided into the following categories, और जो contraceptive methods है, उनको इन categories में divide किया गया है, concept methods है, देखे, first natural or traditional methods, पहले मैं आता है natural या traditional methods, जो प्रकृतिक method है, जो हमेशा से हमारे पूरवजों से चले आ रहे हैं, वो natural methods हैं, दूसरा barrier methods हैं, तीसरा intrauterine devices हैं, चौथा oral contraceptive pills हैं, tablets हैं, और पांचवा injectable ya implants, मतलब body में कुछ implants, कुछ छोटी devices लगा दिये जाते हैं, जिससे जो है, pregnancy को रोकने में हमें बहुत help मिलती है, और चटा surgical methods है, terminal methods, इसमें surgery की जाती है, tubectomy और vasectomy, जिससे जो female gamit और male gamit को रोका जा सकता हैं, ठीक है, तो यह कुछ methods हैं, तो अब हम एक-एक करके इन methods को देखेंगे, but अपने next video में, next video में हम in methods के बारे में detail बात करेंगे, ठीक है, तो तब तक ले thank you, और in case अगर आपको कोई doubt होता है, तो comment section में जरूर पूछेगा, और अगर अच्छा लगता है, तो आगे भी आप इसको देखिएगा, इन videos को continue, जिसके आपको एक पूरा concept clear हो सके, और आपके जो board examination में वो अच्छे से अच्छे मार्स आ सके, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, और सारे videos इसके दिखिए, जो इसके पहले के videos हैं, और जो आगे आने वाले videos हैं, ठीक है, तब तक ले thank you all, and have a nice day बटा